भाई एयरटेल भी 5G दे रहा है, जियो भी 5G दे रहा है और वोडाफोन की बात करें तो वो भी तैयारी में लगा हुआ है अपनी 5G के। हालांकि वोडाफोन भी अभी अपनी 4G services एकदम मस्त दे रहा है। लेकिन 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 बात करें अगर हम BSNL की, तो BSNL के तो हाल ही निराले हैं। काफ़ी दिनों से मैंने कोई भी वीडियो नहीं बनाई है BSNL के ऊपर, तो लोग कमेंट कर रहे हैं कि भाई BSNL के ऊपर वीडियो बनाओ और हम लोग को BSNL की सारी इन्फॉर्मेशन दो कि BSNL में क्या चल रहा है, BSNL आने वाले दिनों में क्या करने वाला है। तो भाई थोड़ा सा जो है गला ख़राब है, इस वजह से आपको ऑडियो क्वालिटी में थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल सकता है। आवाज़ भारी लग सकती है, आवाज़ पतली भी लग सकती है कुछ लोगों को। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरी देखना। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं BSNL के बारे में, BSNL 3G, BSnl 4G के बारे में और BSnl 5G के बारे में। तो वीडियो को तुरंत से स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि BSNL जो है भारत की खुद की सरकारी कंपनी है, जो कि ओन की जाती है भारत सरकार के द्वारा। जो भी सारा खर्चा, जो भी सारा फायदा होता है वो भारत सरकार का होता है। लेकिन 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 2007-2008 के बाद की बात करें तो BSNL कभी प्रॉफिटेबल रहा ही नहीं है। तो काफ़ी सारी खबरें आ रही थी कि BSNL और VI का मर्जर हो जाएगा, ये बिल्कुल सही था, लेकिन अभी ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। वो इस वजह से क्योंकि VI ढूंढ रहा है अपने लिए डेप्थ, और काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनी जो है VI के साथ आने वाली है, जो कि VI का 5G लेके आएंगी। और अगर कोई भी बड़ी कंपनी या कोई भी बड़ा आदमी मिल जाता है VI के साथ, तो VI को BSNL में मर्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। VI अपना अलग काम करेगी, एयरटेल अपना अलग काम करेगी, जियो अपना अलग काम करेगी। वहीं पे अगर हम बात करें BSNL की, तो BSNL अपना अलग काम करेगी। लेकिन अगर हम बात करें कि कुछ लोग कहते हैं कि BSNL पे इतना सारा पैसा खर्चा होता है लेकिन BSNL के नेटवर्क देखने को नहीं मिलते हैं, तो भाई ये बात बिल्कुल सही है। मैं जिस एरिया में रहता हूँ यहाँ पे भी BSNL की पहले दिक्कत थी, लेकिन अब BSNL के कॉलिंग वाले नेटवर्क आ जाते हैं, इतना नहीं जाते हैं क्योंकि हम लोग ने कंप्लेन की थी PG portal पे, RTI डाली थी और अपने स्टेट गवर्नमेंट से भी जो है कंप्लेन की थी कि ये जो टावर लगे हुए हैं BSNL की तरफ से टावर लगे हुए हैं, 24 घंटा क्यों नहीं चलते हैं। तो इसकी वजह से जो है हमारी तरफ के टावर तो जो है भाई 24 घंटा चलने लगे हैं। लेकिन अगर हम बात करें इंटरनेट की, तो इंटरनेट हमें इतना अच्छा नहीं मिलता कि हम लोग व्हाट्सएप भी चला सकते हैं। तो ये दिक्कत आई है अभी BSNL में हमारी साइड। तो देखने वाली बात रहती है कि कितने दिनों में हमारी साइड BSNL की ये दिक्कत दूर होती है, क्योंकि BSNL अभी अपने 3G पे ही काम कर रहा है और आने वाले टाइम में BSNL ये सोच रही है कि वो 4G और 5G एकदम से लाएगी। लेकिन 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 रुक जाओ, अभी कुछ लोग कमेंट करने लगेंगे, ज्ञान बांटने लगेंगे कि भाई BSNL का 4G कुछ एरियाज में तो लॉन्च हो चुका है। तो हाँ जी हाँ, बिल्कुल सही बात है। 10 से 12 ऐसे सर्कल्स हैं जहां पे BSNL जो है अपना 4G launch कर चुका है। मैं पर्टिकुलर किसी स्टेट की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि सर्कल में एक छोटे से डिस्ट्रिक्ट में या एक छोटे से सर्कल में ही BSNL ने अभी अपनी 4G की लॉन्च की है। वो 10 से 12 सर्कल्स हैं। लेकिन अगर हम पूरे इंडिया की बात करें तो यहाँ पे हज़ारों सर्कल्स पाए जाते हैं जिसमें अभी BSNL ने अपने 4G का काम स्टार्ट ही नहीं किया है। तो आने वाले दिनों में देखने वाली बात यह रहेगी कब BSNL जो है अपना 4G start करता है। तो अगर आप मुद्दे की बात करें तो BSNL का 4G कब तक आएगा या BSNL का 5G कब तक आएगा।
तो अगर हम बयानबाजी की बात करें या न्यूज़ की बात करें तो बीएसएनएल ने भी बोल के रखा है कि वो 5G पे काम कर रहे हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज़ के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। और वहीं पे अगर 4G की न्यूज़ अगर हम बात करें तो TCS के साथ बीएसएनएल अपना 4G लेके आ रहा है, लेकिन बीएसएनएल के साथ फंड्स की दिक्कत हो रही है। बीएसएनएल के साथ जो है काफ़ी सारी दिक्कतें हो रही हैं उसको अपने 2G 3G इक्विपमेंट्स हटाने में और उनको जो है 4G में अपग्रेड करने में, क्योंकि मेजर रोल प्ले करता है फंड, और फंड की कमी है भारत सरकार के पास या हम बोल सकते हैं बीएसएनएल के पास, क्योंकि बीएसएनएल का इतना सारा बकाया था। बीएसएनएल में जो भी एम्प्लॉय काम करते थे उनके महीनों के, उनके सालों की जो है सैलरी रुकी हुई थी। तो इस पर सुप्रीम कोर्ट ने जब भी अपना एक्शन लिया है तो सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ने कहा अपना 4G 5G अब बाद में लाइएगा, जो भी आपके एम्प्लॉय हैं, जो भी रिटायर हो गए हैं, उनका पैसा आप जो है पहले पे करिए, उसके बाद ही अपनी कंपनी में कोई नया काम करिए। तो बीएसएनएल को जितना भी इस साल का पैसा मिला था भारत सरकार की तरफ से, बीएसएनएल ने उसको अपने पुरानी जो बकाया सैलरी में था उसमें खर्चा किया और जो बचा अमाउंट था वो कुछ सर्कल में अपने 4G launch करने में किया। तो वहीं पे अगर हम बात करें 2023 की, यानी आने वाले साल की, तो उसका जो भी बजट मिलने वाला है तो उसको पूरा पूरा बजट जो है लगाया जाएगा बीएसएनएल के 4G और 5G में। तो अभी देखने वाली बात ये रहती है कितने दिनों में बीएसएनएल अपना 4G launch करेगा, क्योंकि अगर हम बात करें तो बीएसएनएल 2023 के मार्च में आपको पूरे इंडिया में कुछ कुछ जो मेजर सिटीज़ हैं, जो बड़ी सिटीज़ हैं, वहाँ पे आपको 4G देने लगेगा। और अगर पूरे इंडिया की बात करें तो 2024 आने से पहले आपको बीएसएनएल का 4G कोने कोने में देखने को मिलेगा। तो इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो आप ही नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि जो भी न्यूज़ थी मैंने आपको पूरी दे दी। अगर आपको कोई भी अभी कंफ्यूजन लग रही है कि भाई तुमने ये इन्फॉर्मेशन मिस कर दी, ये इन्फॉर्मेशन नहीं दी, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। और आपको अगर मेरे से पर्सनल कॉन्टैक्ट करना है तो भाई नीचे इंस्टाग्राम की लिंक है, सिंपली से इंस्टाग्राम पे जाके मेरे को फॉलो कर लो, सबसे ज़्यादा एक्टिव वहीं रहता हूँ, बातचीत वहीं होगी दबा के। तो मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।